Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, आज मैं दोबारा से आप लोगों का test लूँगी और यहाँ पर 50 क्वेश्चन का test लिया जाएगा, ठीक है। जिनमें से देखिएगा, आप लोग अपना आकलन करिएगा कि आप लोग कितना पानी में हो, कैसी तैयारी आप लोगों की चल रही है, चाहे वो 1st grade का बच्चा हो चाहे 2nd grade का, क्योंकि यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछे जाएँगे ये आपके 2nd grade, 1st grade, ठीक है, आरएएस तक में यहाँ से प्रश्न जो है वो आएँगे ही। और जो बच्चे बहुत अच्छे से तैयारी अभी से ही कर रहे हैं तो उनको तो पता ही लग जाएगा हमारी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही है। इससे क्या होता है, कॉन्फिडेंस आता है कि हाँ, हम सही दिशा में जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 50 क्वेश्चन होंगे और आप लोग इनका आंसर जो है वो देंगे। पेन कॉपी आप लेकर बैठिए और अच्छे से फर्स्ट क्वेश्चन का यदि आपने आंसर सही लगाया है तो बिल्कुल सही लगाते हुए जाएँगे ईमानदारी से। ये सब आपके लिए ही है, खुद ईमानदारी दिखानी है आपको, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन 1 देखिए, हरिकेली नाटक किसके द्वारा रचित है? हरिकेली नाटक किसके द्वारा रचित है? सोमेश्वर, अजयपाल, विग्रहराज चतुर्थ या अर्णोराज। तो देखिए कोर्स के बच्चे जो हैं वो तो बिल्कुल करेक्ट आंसर देंगे, ठीक है, ऐसा मैं उम्मीद करती हूँ। लास्ट test में कुछ एक बच्चे जो हैं जिन्होंने नहीं दिया था, अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया था, तो उनसे भी उम्मीद करती हूँ आज वो देंगे। और यूट्यूब के जो बच्चे हैं जो कि यहाँ पढ़ रहे हैं तो उन लोगों को भी मैंने ये चीजें जो है वो चैप्टर्स इनको करा दिए हैं, तो वो भी सही आंसर देंगे, ठीक है। तो यहाँ आंसर जो है वो क्या रहेगा, आप लोगों ने लगा लिया होगा, इसका सही आंसर होगा विग्रहराज चतुर्थ, जिन्हें वीसलदेव भी कहा जाता है। तो अपने आप को एक मार्क्स सभी बच्चे देंगे जिनके सही मार्क्स हैं। किस चौहान शासक ने पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण तथा आना सागर झील का निर्माण करवाया? तो ऑप्शन देखिए फटाफट, अर्णोराज, विग्रहराज चतुर्थ, पृथ्वीराज प्रथम या अजयराज। तो मैं आज आप लोगों को ज्यादा टाइम नहीं देने वाली हूँ, बिल्कुल टॉपिक वही है सभी जो कि आप लोगों ने किए हैं। तो यहाँ पर जो सही आंसर रहेगा, तो देखिए किसने सही आंसर किया है, बिल्कुल वराह मंदिर का निर्माण जो है वो पुष्कर में और आना सागर झील का निर्माण पुष्कर में किसने करवाया? तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है अर्णोराज, ठीक है। फटाफट से चलना है, किसी को भी देर नहीं करनी है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 3 है, महाराजा मान सिंह के अभियानों का सही क्रम क्या है? महाराजा मान सिंह ने जो अभियान किए उनका सही क्रम क्या है? बिहार, उड़ीसा, बंगाल, काबुल, उड़ीसा, बंगाल, बिहार, काबुल, बंगाल, बिहार, उड़ीसा, काबुल या काबुल, बिहार, उड़ीसा और बंगाल। तो यहाँ पर क्या रहेगा सही आंसर? सोचिए, ऐसे ही क्वेश्चन जो है वो आपके 2nd grade के एग्जाम में पूछे जाते हैं, 1st grade के एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है।
तो इसका सही आंसर जो है ये होगा, सबसे पहले काबुल अभियान पर गए थे, फिर बिहार अभियान, फिर उड़ीसा अभियान और अंत में बंगाल अभियान पर गए थे राजा मानसिंह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर, कालीबंगा पुरातात्विक स्थल की खोज किसने की थी? तो टॉपिक जो है वो आपने पढ़ा हुआ है, तो किसने की थी इसकी खोज? बीबी लाल ने, बीके थापर ने, अलेक्जेंडर कनिंघम ने या अमलानंद घोष ने? तो देखिए जिन बच्चों ने टॉपिक पढ़े हुए हैं उनको आंसर जो है वो फटाफट देने हैं। तो यहाँ पर आंसर आपने लगा लिया है, आंसर देखिए option number D Amalananda Ghosh. Next देखिए, आहड़ सभ्यता को स्थानीय लोग क्या कहते हैं? आहड़ सभ्यता को स्थानीय लोग क्या कहते हैं? ताम्रवती, आघाट दुर्ग, आघाटपुर या धूलकोट? तो क्या रहेगा इसका सही आंसर? तो इसका सही आंसर है धूलकोट, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, रणथंभौर के चौहान राज्य का संस्थापक कौन था? रणथंभौर के चौहान राज्य का संस्थापक कौन था? वाकपतिराज, बागभट्ट, हमीरदेव चौहान और गोविंदराज। तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा गोविंदराज, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, किस चौहान शासक के काल को चौहानों के साम्राज्य निर्माण का काल कहा जाता है? किस चौहान शासक के काल को चौहान के साम्राज्य निर्माण का काल कहते हैं? पृथ्वीराज प्रथम, अजय राज, विग्रहराज चतुर्थ या अर्णोराज? तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? तो देखिए जिन बच्चों ने कोर्स नहीं लिया है तो उन लोगों को मैं बता दूँ कि यदि आप कोर्स लेते हैं तो एक तो आपको बहुत ही कम अमाउंट में ये कोर्स आपको मिल रहा है, ठीक है। अभी थोड़े टाइम बाद आप देखिएगा जहाँ से भी आप कोर्स खरीदेंगे वहाँ पर आपको इतनी सारी चीजें जो हैं जैसा कि मैंने आप लोगों को दी हुई हैं, कोर्स के बच्चों से जानिएगा कि उन लोगों को कोर्स में देखिए rpsc की बुक जो है उसके क्वेश्चन आंसर, इसके साथ ही आप लोगों को राजस्थान कम GK पूरा complete जो है नोट्स, हैंड रिटन नोट्स जो हैं उनके वीडियो प्रॉपर तरीके से आप लोगों को दिए गए हैं। तो इतना कुछ जो है वो मैं आप लोगों के लिए कर रही हूँ, तो आप लोगों का यहाँ फायदा ही है। वो तो आप जब एग्जाम देंगे तब आपको उसका पता चलेगा। तो आंसर देखिए इसका क्या है, अजय राज है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन एट, राणा कुंभा ने कविराज की उपाधि दी। राणा कुंभा ने कविराज की उपाधि किसे दी थी? सोम सुंदर को, हीरानंद मुनि को, टिल्ला भट्ट को या सारंग व्यास को?
तो चलिए, जिन बच्चों को आंसर याद है उन्होंने लगा लिया है और आंसर बिल्कुल सही है हीरानंद मुनि। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नाइन, विग्रहराज उन विद्वान शासक में से था जो कालिदास और भवभूति की होड़ कर सकता था। तो ये कथन किसके हैं? पारसी ब्राउन के, किलहोन के, अनुवर्क के या जयानक के? तो आंसर जो है राइट आंसर है, सोचना तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए आपको, क्योंकि बहुत ही अच्छे तरीके से सभी चीजें याद करवाई हैं। आंसर है किलहोन। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन टेन, निम्न में से किस स्थल से संयुक्त परिवार या सामूहिक भोजन विधि के साक्ष्य मिले हैं? कालीबंगा, बैराठ, बागोर या आहड़। तो एक तरीके से रिवीजन है ये आपकी। तो आंसर जो रहेगा वो रहेगा आहड़ सभ्यता। यहाँ से हमें संयुक्त परिवार के साक्ष्य मिलते हैं। किस सभ्यता को कालीबंगा प्रथम कहा गया है? किस सभ्यता को कालीबंगा प्रथम कहा गया है? आहड़ सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता, सोथी सभ्यता या कालीबंगा सभ्यता? तो चलिए इसका करेक्ट जो आंसर है वो है सोथी सभ्यता। ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन ट्वेल्व, गुर्जर प्रतिहारों के बारे में जानकारी मिलती है कि गुर्जरात्रा क्षेत्र का स्वामी होने के कारण ये गुर्जर कहलाए। तो ये हमें जानकारी किसने दी? डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा ने, नैन्सी रिख्यात, उद्योतन सूरी या घटियाला अभिलेख। तो कौन देता है इसकी जानकारी कि गुर्जरात्रा क्षेत्र का स्वामी होने के कारण ये गुर्जर प्रतिहार गुर्जर कहलाए। अब देखिए ये आपका सेकंड test है, आपको चीजें जो हैं वो बिल्कुल भी रटी होनी चाहिए, बिल्कुल कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और ये हमें मिलता है डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा के द्वारा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन फोर्टीन, आहड़ को अपनी राजधानी किसने बनाया? जैत्र सिंह ने, कर्ण सिंह ने, शेम सिंह ने या अलहट ने? तो किसने बनाया था आहड़ को अपनी राजधानी? तो इसका जो सही आंसर रहेगा, देखिए फटाफट से करिए, पचास क्वेश्चन हमको करने हैं। आंसर है अलहट या आलू रावल। ठीक है, पृथ्वीराज के शासन प्रबंध संभालने के बाद उसका प्रथम सैनिक अभियान किसके विरुद्ध हुआ? जैसे ही पृथ्वीराज ने शासन संभाला तो पहला अभियान करते हैं वो मोहम्मद गौरी के साथ, कन्नौज के गहड़वाल शासक जयचंद, महोबा के चंदेलों के विरुद्ध या चचेरे भाई नागार्जुन के साथ।
तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा चचेरे भाई नागार्जुन के विरुद्ध किया था। नेक्स्ट देखिए, मेवाड़ के इतिहास में शासन का त्याग कर सौतेले भाई को राजा स्वीकार करने की भीष्म प्रतिज्ञा किसने की थी? मेवाड़ में शासन का त्याग किया और सौतेले भाई को राजा स्वीकार करने की भीष्म प्रतिज्ञा किसने की थी? चूंडा ने, रणमल ने, क्षेत्र सिंह ने या राणा लाखा ने? तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? आंसर रहेगा चूंडा, ठीक है। चूंडा ने भीष्म प्रतिज्ञा ली थी, इसीलिए इन्हें मेवाड़ के भीष्म प्रतामा भी कहते हैं। मेवाड़ में दासी पुत्र बनवीर को हटाकर महाराणा उदय सिंह को सिंहासन पर बिठाने में किसने सहायता की? क्या पूछा गया है कि यहाँ पर जो दासी पुत्र बनवीर था इसको हटाकर महाराणा उदय सिंह की सहायता किसने की थी? किसने उन्हें सिंहासन पर बिठाया था? राव जैतसी, राव मालदेव, राव चंद्रसेन या हुमायूं ने? तो क्या रहेगा इसका सही आंसर? सोचिए। तो बिल्कुल यहाँ जो सही आंसर है वो है राव मालदेव, ठीक है। लास्ट में आपको बताना है कितने आपके सही हुए। तराइन का युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में किसने जीता? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। मोहम्मद गौरी, गोविंद राज चौहान, पृथ्वीराज चौहान या अर्णोराज चौहान। तो यहाँ तो क्वेश्चन देखते ही इसका सही आंसर आपको लगाना है। तो यहाँ जो आंसर रहेगा वो रहेगा पृथ्वीराज चौहान। नेक्स्ट देखिए, दल पंगुल विश्व विजेता की उपाधि किसने धारण की? अर्णोराज ने, अजय राज ने, पृथ्वीराज चौहान थर्ड ने या विग्रहराज सेकंड ने? तो किसने की थी दल पंगुल या विश्व विजेता की उपाधि? तो फटाफट से सोचिए इसका सही आंसर। तो ये उपाधि जो है वह धारण करने वाले थे पृथ्वीराज चौहान तृतीय। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन ट्वेंटी, जालोर के चौहान के संस्थापक कीर्तिपाल ने किससे छीनकर जालोर को अपनी राजधानी बनाया? राठौड़, परमार, सोलंकी या चालुक्य? कीर्तिपाल ने किसे हराकर जालोर को अपनी राजधानी बनाया था? तो बिल्कुल यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का, आप लोग साथ में लगाते जाइए कि क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का सही आंसर ए है, बी है, सी है या डी है। तो यहाँ आंसर है बी ऑप्शन परमार। राणा कुंभा को निम्न में से किस वाद्य यंत्र में दक्षता हासिल थी? राणा कुंभा को निम्न में से किस वाद्य यंत्र में दक्षता हासिल थी? गिटार में, सितार में, सारंगी में या वीणा में?
तो राणा कुंभा को प्रिय था कौन सा वाद्य यंत्र? यहाँ पर उन्हें दक्षता जो है वह प्राप्त थी वीणा में, ठीक है। रणथंभौर दुर्ग पर दिल्ली सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण करने का मुख्य कारण क्या था? रणथंभौर दुर्ग पर दिल्ली सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण क्यों किया था? हमीर देव चौहान की सुंदर पत्नी को पाने की खिलजी की लालसा थी, या रणथंभौर शासक हमीर देव द्वारा अलाउद्दीन के विद्रोही सैनिक नेता मोहम्मद शाह को शरण दे रखी थी, हमीर देव द्वारा अलाउद्दीन खिलजी के अधिकार वाले बयाना दुर्ग पर कब्जा करने की वजह से, या तीनों ही बातें सही हैं। तो चलिए आंसर जो है वो कुछ बच्चों ने लगा लिया है। देखिए बिल्कुल कम ही टॉपिक हैं अभी, फटाफट से आंसर जो है वो लगाते हुए चलना है। तो यहाँ आंसर जो रहेगा वो रहेगा कि मोहम्मद शाह को शरण दी रखी थी किसने? रणथंभौर के शासक हमीरदेव चौहान ने। तो इस वजह से ही अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया रणथंभौर दुर्ग पर। महाराणा प्रताप ने 1585 में किस स्थान को मेवाड़ की राजधानी बनाया? चित्तौड़गढ़, गोगुंदा, खमनोर या चावंड? महाराणा प्रताप ने 1585 में किस स्थान को मेवाड़ की राजधानी बनाया था? तो यहाँ पर महाराणा प्रताप ने 1585 में बनाया था चावंड को अपनी राजधानी। नेक्स्ट देखिए 24 क्वेश्चन, आहर सभ्यता निम्न में से किस नदी के किनारे विकसित हुई? बेड़च नदी, सरस्वती नदी, घग्गर नदी या बाणगंगा नदी? एग्जाम में भी देखिए बहुत इजी क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, हार्ड भी पूछे जाते हैं। तो उसी तरीके से मैंने भी यहाँ पर कुछ क्वेश्चन बहुत हार्ड और कुछ बहुत ही इजी लिए हैं, ठीक है। तो आंसर रहेगा बेड़च या आयड़ नदी। जयपुर मीनाकारी का एक प्रसिद्ध स्थल है, इस कला को लाने का श्रेय किसे जाता है? ठीक है, क्वेश्चन जो है वो इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि जयपुर में मीनाकारी लाने का श्रेय किसे जाता है, कौन लेकर आए थे इसे? मानसिंह प्रथम, ईश्वरी सिंह, राम सिंह या मानसिंह द्वितीय। तो देखिए जयपुर में मीनाकारी कला को लाने का श्रेय जाता है मानसिंह प्रथम को, ठीक है। तो यहाँ पर मानसिंह प्रथम और द्वितीय, यही इनमें ही कंफ्यूजन था, तो यहाँ पर मानसिंह फर्स्ट जो आंसर है। पृथ्वीराज तृतीय किस चौहान वंश से संबंधित थे? मालवा के परमार, शाकंभरी, सिरोही या हाड़ौती?
तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाने की ही ज़रूरत है कि पृथ्वीराज तृतीय का संबंध हाड़ौती से तो बिल्कुल नहीं है, सिरोही से नहीं है। तो यहाँ पर जो आंसर ए या बी में से आप लोगों ने लगाया है, सभी बच्चों ने सही ही लगा रहे हैं। तो यहाँ आंसर है ऑप्शन बी, शाकंभरी के चौहान। आहड़ सभ्यता को स्थानीय रूप में किस नाम से जाना जाता है? तो ये क्वेश्चन जो है वो रिपीट हो गया है। आंसर है यहाँ बैराट सभ्यता। नेक्स्ट देखिए 34 क्वेश्चन, बैराट या विराट नगर, इसमें प्रथम उत्खनन किसके नेतृत्व में किया गया? B R Bhandarkar, R C Agarwal, Dayaram Sahni या डॉक्टर एन आर बनर्जी। तो इसका सही आंसर जो है क्या है, आप लोग फटाफट से पेन से आप लोग मार्क करते जाइए। मैं आप लोगों को नहीं देख पा रही हूँ, लेकिन आपका उद्देश्य यही रहना चाहिए कि मैं ईमानदारी से यदि काम कर रही हूँ तो आपको भी ईमानदारी दिखानी है, लिखना है। थर्टी फोर क्वेश्चन आपका सही है या गलत। तो आंसर है दयाराम साहनी। निम्न में से कौन सी वस्तु आहड़ सभ्यता के स्थलों से संबंधित नहीं है? चित्रित धूसर मृदभांड, चावल, कृष्ण लोहित मृदभांड या तांबे की वस्तुएँ। तो इसमें से कौन सा एक आहड़ सभ्यता के स्थल से संबंधित नहीं है? तो देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का सही आंसर क्या है? आंसर है इसका चित्रित धूसर मृदभांड, ये संबंधित नहीं है। यानी तीनों जो ऑप्शन है ये इसकी विशेषताएँ हैं आहड़ सभ्यता स्थल की। जुता हुआ खेत के प्रमाण किस सभ्यता से मिले हैं? बैराट सभ्यता, कालीबंगा सभ्यता, गणेश्वर सभ्यता या आहड़ सभ्यता। तो देखिए 36 क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कालीबंगा सभ्यता। निम्नलिखित में से कौन सा एक ताम्रपाषाण कालीन स्थल है? जसोल, कालीबंगा, तिलवाड़ा या आहड़। तो ताम्रपाषाणिक स्थल कौन सा है इनमें से? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी आहड़। हल्दी घाटी युद्ध में महाराणा प्रताप की हार के क्या कारण थे? घोड़ों की बजाय हाथियों की संख्या अधिक होना, आधुनिक हथियारों की कमी होना, धैर्यवान सेना नायक की कमी होना या उपरोक्त सभी। वैसे तो हल्दी घाटी युद्ध जो है वो अनिर्णायक युद्ध रहा था, महाराणा प्रताप जो है वो चले गए थे वहाँ से, लेकिन कई बुक्स जो हैं उनमें ये बताया गया है कि महाराणा प्रताप जो है इस युद्ध में हार गए थे, क्योंकि यहाँ से चले जाना ही उनकी हार का कारण। लेकिन देखिए महाराणा प्रताप के बारे में अब जो नई बुकें आ रही हैं वहाँ पर ये चीज़ बिल्कुल नहीं मिलती है कि महाराणा प्रताप जो है वो हारे थे हल्दी घाटी युद्ध में। लेकिन हमें तो क्वेश्चन का सही आंसर देना है। अब देखिए यहाँ पर महाराणा प्रताप की हार के क्या कारण रहे, क्यों चले गए थे वो हल्दी घाटी युद्ध से। तो बिल्कुल यहाँ पर जो आंसर होगा उपरोक्त सभी हैं। यहाँ घोड़ों की बजाय हाथियों की संख्या अधिक थी मुगलों के पास, आधुनिक हथियारों की कमी थी महाराणा प्रताप के पास, धैर्यवान सेना नायक की कमी भी थी। तो ये सभी जो हैं इनकी हार के कारण माने जाते हैं। अकबर द्वारा महाराणा प्रताप के खिलाफ शहबाज खान के नेतृत्व में कितनी बार अभियान भेजा गया? एक, दो, तीन या चार? तो अकबर ने महाराणा प्रताप के पास कई अभियान भेजे, जिसमें शहबाज खान को कितनी बार भेजा? तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी, तीन बार। दत्ताड़ी का युद्ध कब हुआ? पंद्रह में, पंद्रह सौ नवासी में, पंद्रह सौ तिरासी में या पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में? तो हम लोग क्वेश्चन फोर्टी पर आ चुके हैं। देखिए आप लोग यदि इंटरेस्ट नहीं दिखाएँगे तो पढ़ाने में भी मजा नहीं आता है, test लेने में भी मजा नहीं आता है। तो जो भी आप लोगों को काम दिया जाता है उसको रेगुलर कीजिए। डेली ये कहते हैं आप कि मैम जो है यूट्यूब पर डेली वीडियो नहीं डाल रहे हैं, कभी एक दिन भी अगर गैप हो जाए तो आप बोलने लगते हैं, ठीक है। लेकिन आप लोगों के पास इतना सारा मैटर जो है वो पहुँच चुका है, चाहे वो कोर्स के बच्चे हों चाहे यूट्यूब के बच्चे हों। हालाँकि यूट्यूब के बच्चे जो हैं वो अलग से खुद के नोट्स तैयार कर रहे हैं, ऐसा मैं मानती हूँ, जो भी 2nd grade की तैयारी करने में स्टार्ट कर दी हो जिसने। तो मैटर तो आप लोगों के पास में ही है, तो आप लोगों को उनको बार-बार याद करते रहना चाहिए, ठीक है। कोई भी बच्चा free नहीं रहेगा। तो इसका सही आंसर है पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में। चंद्रसेन की मृत्यु कहाँ हुई? भाद्राजून, सारण, सिंचियाई गाँव या शिवाना? चंद्रसेन देखिए आजीवन जो है जंगलों में यहाँ पर भटकते रहे थे और पूरा जीवन ही इन्होंने यहाँ निकाल दिया था। तो इनकी मृत्यु जो है वो कहाँ होती है? आंसर है इसका, इनकी मृत्यु सिंचियाई गाँव में होती है।
मान प्रकाश ग्रंथ के रचयिता कौन है? मान प्रकाश ग्रंथ किसके द्वारा रचा गया? राय मुरारीदास, पुंडरीक विठल, जगन्नाथ या इनमें से कोई नहीं? तो इसका जो सही उत्तर है क्वेश्चन 42 का, मान प्रकाश ग्रंथ के रचयिता राय मुरारी दास हैं, ठीक है, जो कि मान सिंह के दरबार में थे। मध्यकालीन मेवाड़ का स्वर्णयुग नवशासित का संचारक कहा गया। तो किसके समय कहा गया? समर सिंह, जैत्र सिंह या तेज सिंह या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। पूछा जाएगा एग्जाम में मध्यकालीन मेवाड़ का स्वर्ण युग किसके समय को कहा गया? तो देखिए आंसर जो है बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन 43 का आंसर आंसर है जैत्र सिंह। ग्वालियर प्रशस्ति में राम का प्रतिहार, मेघनाथ के युद्ध का अवरोधक, इंद्र गर्भ का नाशक, नारायण की मूर्ति, इसका प्रतीक कहा गया। हरिश्चंद्र को, वत्सराज को, नागभट द्वितीय को या नागभट प्रथम को। तो ग्वालियर प्रशस्ति में इन सभी नामों से नवाजा गया किसे? हरिश्चंद्र को, वत्सराज को, नागभट सेकंड को या नागभट प्रथम को। तो चलिए आप लोगों ने आंसर लगा लिया है, इसका सही उत्तर आप जान लीजिए, इसका आंसर है नागभट प्रथम, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, आई होप यहाँ तक आपके सही आंसर गए होंगे। निम्न में से सही कथन नहीं है। मकान कच्ची ईंटों से निर्मित थे, ईंटों का अनुपात दो चार छह था। तांबे की बैल की मूर्ति, काले रंग की चूड़ियां कालीबंगा से प्राप्त हुई, कुछ पक्की ईंटें भी मिली या जुते हुए खेतों के साक्ष्य विस्मय में प्राचीनतम थे। तो इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? तो ये सभी चीजें जो हैं वो कालीबंगा सभ्यता के बारे में लिखी हुई हैं, ऑप्शन से ही आप लोग जान गए होंगे। तो जरूरी नहीं है एग्जाम में क्वेश्चन इस तरीके का पूछा जाए कि कालीबंगा सभ्यता के संबंध में जो भी विशेषताएं हैं इनमें से कौन सी नहीं है, डायरेक्ट ही ऐसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 45 का सही आंसर क्या रहेगा? यहाँ पर सही आंसर रहेगा, यहाँ पर जो सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी रहेगा, जो कि यहाँ पर लगाया नहीं गया है। याद रखिएगा जुते हुए खेतों के प्रमाण यहाँ मिलते हैं, लेकिन जो कि विश्व में प्राचीनतम नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 46, महाराणा उदय सिंह द्वितीय का राज्य अभिषेक किया गया चित्तौड़ में, राजसमंद में, गोगुंदा में या कुंभलगढ़ में? तो कहाँ किया गया था?
महाराणा उदय सिंह द्वितीय का राज्य अभिषेक। तो बिल्कुल यहाँ सही आंसर जो है वो रहेगा, बच्चों ने लगा लिया है कि इनका राज्य अभिषेक होता है कुंभलगढ़ में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 47 किस राठौड़ शासक ने जोधपुर राज्य की सीमाओं का सबसे ज़्यादा विस्तार किया था? राव चूंडा ने, राव चंद्रसेन ने, राव मालदेव ने या राव जोधा ने? तो सोचिए फटाफट से इसका सही आंसर कौन सा वो राठौड़ शासक था जिसने जोधपुर राज्य की सीमाओं का सर्वाधिक विस्तार किया था? तो बिल्कुल यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर 47 है, इसका सही आंसर है option number C, Rao Maldev. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर 48 अलाउद्दीन खिलजी ने 1308 ईस्वी में किस दुर्ग को जीतकर उसका नाम खेराबाद रखा था? तो ऑप्शन देखिए, रणथंबोर, जालोर, शिवाना या चित्तौड़गढ़। तो अलाउद्दीन खिलजी ने 1308 में किस दुर्ग को जीतकर उसका नाम जो है वो खेराबाद रखा था? तो यहाँ पर मैंने एक ट्रिक जो है वो आप सभी को बताई हुई है कि शिव से पंगा लोगे तो खैर नहीं होगी। तो क्या है आंसर इसका सही? आंसर है इसका बिल्कुल शिवाना दुर्ग, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, बेगम मरियम उज्जमानी के नाम से कौन प्रसिद्ध थी? तो ऑप्शन देखिए, राजा भगवान दास की पुत्री यानी जहांगीर की पत्नी, राजा पृथ्वीराज की पत्नी, राजा भारमल की पुत्री या अकबर की पत्नी, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका क्या रहेगा सही आंसर? सोचिए। तो यहाँ पर जो सही आंसर रहने वाला है, यहाँ पर रहेगा बेगम मरियम उज्जमानी के नाम से राजा भारमल की पुत्री अकबर की जो पत्नी है उन्हें जाना जाता है। अंतिम प्रश्न देखिए, वह शासक जिसे मुंशी देवी प्रसाद ने राजपुताने का कर्ण कहा। तो राजपुताने का कर्ण की संज्ञा किसे दी गई? राव जोधा को, राव प्रताप को, राय सिंह को या राव बीका को? तो सोचिए इसका सही आंसर जो है वो क्या रहने वाला है कि किसे मुंशी देवी प्रसाद ने राजपुताने का कर्ण की संज्ञा दी। तो देखिए यहाँ जो सही आंसर रहेगा अंतिम प्रश्न का वो रहेगा राय सिंह, ठीक है। बीकानेर के राय सिंह को राजपुताने का कर्ण की संज्ञा दी गई थी। तो यहाँ तक आप लोगों ने कितने क्वेश्चन के आंसर जो हैं वो सही किए हैं, सभी लोग बताएँगे, सभी लोग नहीं बताते हैं, test देते हैं, लेकिन क्वेश्चन के कितने आंसर सही किए हैं ये आप लोग को कमेंट बॉक्स में बताना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.